हलो फ्रेंट्स मैं दीप और आप देख रहें फिल्डी नीचर आसा करता हूँ आप लोग सब बढ़िया से होंगे और ठीक टाक से होंगे तो फ्रेंट्स ये वीडियो आप लोग देख रहे हैं यश जो सूपर साइकलोन का नाम दिया गया है उसके पहले की वीडियो है तो आ साइकलोन है इसका प्रकोप नहीं देखा जाएगा लेकिन कुछ-कुछ जो समुन्दर के किनारे की एरिया है जैसे सुन्दर बन हो गया वह निक्षर हो गया यह सब एरिया में ज्यादा तर थोड़ा सा लुक्सान होने वाला है तो यश आने के पहले आप लोग अपने गार के उपर जो भी प्लांट हम लोगों ने प्लांट की थी या फिर जो भी पॉट रखा था तो सारे के सारे पॉट को हम लोगों ने नीचे उतार दिया है तो इधर भी आप लोगों को दिखा देता हूँ तो देखी सकते है सारे के सारे पॉट जो हम लोगों की दिवाल के उपर थे उसको नीचे उतार देना है ताकि जो साइकलोन आये तो उसमें ज्यादा लुक्षान ना हो तो यहां भी हम लोगों ने उतार दिया है और यहां पे भी हम लोगों ने उतार दिया है और इधर सार कर दिया कि इसमें ज्यादा लुक्षान नजर ना आए और क्या कर सकते आप लोग इसके बारे में भी बात करूंगा जो कि देख सकते सुपर साइकलोन के साथ हम लोग की यहां पर बारीज भी होने वाली है तो हर एक पॉट को जो आप लोग के अच्छे ड्रेनेज वाली पॉ सब्सक्राइब करता है इसलिए इसका जो स्वाइल मीडिया है उसका हम लोगों ने तैयार किया था है तो इसलिए हलका पर तील करके रखा है हम लोगों ने ताकि जो एक्स्टा वाटर है वह अच्छे से निकल जाए तो आप लोग यह भी प्रिपरेशन ले सकते और जो प् हम लोगों को इसको एक सपोर्ट देना है ताकि यह इदर से उदर ना हो पाए और इसमें ज्यादा फ्लावरिंग होने के बज़े से यह थोड़ा सा उदर जुब दिया है तो इसको भी सीधा करना है तो आप्टर वीडियो बनाने के बाद में यह प्रिपरेशन लेना वाला है तो वहां वहां तैयारी आप लोग सबसे पहले कर लीजिए और आफ्टर यश के बाद हरे प्लांट में हरे प्लांट में आप लोग को फंगी साइट का यूज़ करना है फंगी साइट आप लोग अच्छे से स्प्रे कर दे ताकि इसके जो रूट बॉल है वो सड़ ना लग पाए तो फ्रेंट्स यह सब तैयारी आप लोग को करना है और हम लोग की यहां पे जो खपरेल के घरों में रहते हैं या फिर उन लोग के लिए नजदी की स्कूलों में सेवा दिया गया है तो आप लोग जा के वहां पे रह सकते अभी और आपके जो डॉकुमेंट्स है वो सारे डॉकुमेंट्स आप अपने साथ ही लेके जाए ताकि अगर कुछ भी लुक्षान हो तो आपका डॉकुमेंट्स आपके साथ रहे जिसे की वो सारे के सारे आपके सुरक्सित रहे तो फ्रेंट्स अभी कोरोना भी चल रहा है तो अगर आप लोग वहां जाते है तो माक्स जरूर पहन के रखिए और सैनिटाइजर साथ में रखिए और थोड़ी सी हो सके तो दूरी बना के रखिएगा क्योंकि अभी जो हालत हम लोग की यहां पे होने वाली है तो उसके लिए आप लोग को साबदानी बरतना है जो कलकता साइड में रहते है या फिर सुन्दर बन साइड में रहते है उन लोग के लिए ज्यादातर लुक्षान की संभावाना है पहले हम लोग को बोला गया था कि यह 200 के अबब में यह जो तुपान है वो आने वाला है लेकिन अभी जो मालूम चल रहा है वो 200 के नीचे ही आएंगे तो ज्यादा लुक्षान होने की ट उटूवा ता हम लोग की आगे की यह जो तुफान ती वो था साइक्लोन सिर्फ और अभी जो यह जो नाम की साइक्लोन आ रही है यह है सूपर साइक्लोन तो यह भी द्यान रखना है हम लोग Michael और आप लोग घरों में रहिए सुरक्सित रहिए बाहर ने अभी मत जाएए ताकि बाहर में अभी पेर पौदे गिर सकते हैं ज्यादा तुफान के वज़े से तो यह हम लोग की कल यहां पे स्ट्राइक करने वाली है तो पहले ही सुरक्सित हो जाएए आप लोग अगर यह व वीडियो के साथ इसी के साथ विदा लेते हैं बाई फ्रेंड्स